नमस्कार दोस्तों, और IAS PCS Masterclass में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। करंट अफेयर की इस सीरीज में आज हम लोग अप्रैल महीने का कंप्लीट करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं, अब तक आपके दिसंबर 2022 के साथ साथ जनवरी 2023, फरवरी 2023, मार्च 2023 और मई 2023 के करंट अफेयर हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं और इनके लेक्चर आपको इस चैनल पर उपलब्ध करवा दिए गए हैं। साथ ही साथ आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी। अगर आप कहेंगे तो कंबाइंड पीडीएफ का लिंक भी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया जाएगा, जहां पर जाकर ये जो कंप्लीट आपने पढ़ाई की है, जो लेक्चर आपने सुने हैं, इनकी पूरी पीडीएफ आपको दे दी जाएगी, तो उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक होगा अप्रैल का संपूर्ण मासिक करंट अफेयर, यानी कि अप्रैल का करंट अफेयर जिस्ट। चलिए शुरू करते हैं। तो कुल मिला के मात्र 110 प्रश्नों में इस पूरे महीने को हम लोग कवर करेंगे। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में धावक लसिंदा डेमस जो कि यूएसए की हैं, उनको एक दशक बाद किस ओलंपिक मेडल से सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स, लसिंदा डेमस को मिला है गोल्ड मेडल। पूरा वाकया इस प्रकार से है कि लंदन ओलंपिक हुए थे 2012 में, उसमें क्या हुआ था कि लसिंदा डेमस को मिला था सिल्वर और रूस की नतालिया अंतिमुख ने स्वर्ण पदक जीता था। लेकिन अब नतालिया का जो स्वर्ण पदक है वो वापस ले लिया गया है। क्यों? क्योंकि नतालिया अंत्युख डोपिंग की दोषी पाई गई हैं। तो अब जो है जिनको सिल्वर मिला था उनको मिल गया है स्वर्ण, यानी कि उनको गोल्ड दिया गया है। तो जो नए विजेता बने हैं वो इस प्रकार से हैं। ध्यान दीजिएगा कि ये जो नए विजेता हैं वो लंदन ओलंपिक 2022 के हैं। तो स्वर्ण पदक जीता है लसिंदा डेमस ने अमेरिका, रजत पदक जीता है जुजाना हेजनोवा चेक गणराज्य, और कांस्य पदक के विजेता बनी है कालिसे स्पेंसर जमैका। तो कांस्य पदक जो विजेता यहाँ पर बनी है उनका नाम ही लिस्ट में नहीं था, लेकिन यही समय होता है, यही तकदीर होती है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, नासा के नए मिशन में मंगल ग्रह पर रहने के लिए कितने मानवों का दल भेजा जाएगा? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर है कुल 4 मानव। नासा जून 2023 में मंगल ग्रह पर रहने के लिए 4 मानवों का दल भेज चुका है। इसके अलावा नासा मंगल पर 3 एनालॉग मिशन भी भेजेगा। पहला एनालॉग मिशन इसी साल शुरू होगा, बाकी जो 2 होंगे उसमें से एक 2025 में होगा, दूसरा 2026 में होगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं, NASA National Aeronautics and Space Administration, इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है और इसके अध्यक्ष हैं बिल नेल्सन।
अगला क्वेश्चन है, 29 और 30 मार्च को कहां पर लोकतंत्र शिखर सम्मेलन 2023 आयोजित किया गया है? तो फ्रेंड्स, लोकतंत्र शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन 29 और 30 मार्च को किया गया था अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी में। इसकी सह मेजबानी की गई थी कोस्टारिका के द्वारा और दक्षिण कोरिया, जाम्बिया और नीदरलैंड भी इसमें शामिल थे। इसमें पाकिस्तान शामिल नहीं हुआ है। और EIU द्वारा लोकतंत्र सूचकांक में जो भारत की रैंक है वो 46 है। किस बैंक ने डिजिटल भुगतान के लिए माइक्रो पे लॉन्च किया है? तो फ्रेंड्स, ये बैंक है एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक ने इजी टैप और माई पिन पैड के सहयोग से इस सिस्टम को माइक्रो पे को लॉन्च किया है। माइक्रो पे एक पिन ऑन मोबाइल समाधान है जो एक व्यापारी के स्मार्टफोन को पीओएस टर्मिनल में बदल देगा। एक्सिस बैंक की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरानवे में। सीईओ हैं वर्तमान में अमिताभ चौधरी और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। हाल ही में किस देश ने घातक मार्बर्ग वायरस बीमारी के प्रकोप की घोषणा की है? तो मार्बर्ग वायरस, देखो फ्रेंड्स, ये पाया गया तंजानिया में। मार्बर्ग वायरल डिजीज जिसको कहते हैं एमवीडी, इसकी खोज जर्मनी और सर्बिया ने 1967 में की थी। यह काफ़ी घातक बीमारी है जिसकी मृत्यु दर 24% से लेकर 88% तक होती है। फलदार चमगादड़ जो होते हैं उन्हीं से यह बीमारी फैलती है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में दलाई लामा ने एक मंगोलियाई लड़के को तिब्बती बौद्ध धर्म में कौन सा पद दिया है? तो फ्रेंड्स, ये पद दिया गया है तीसरा सर्वोच्च पद, इसका नाम है दसवां खलखा जेटसन धम्पा रिनपोचे। अच्छा, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि जो तिब्बती बौद्ध धर्म होता है उसमें जो दूसरा सर्वोच्च पद होता है वो पंचेन लामा का होता है। दलाई लामा, फिर पंचेन लामा, फिर खलखा जेटसन धम्पा रिनपोचे। आपका अगला क्वेश्चन है, पासपोर्ट सूचकांक के नवीनतम अपडेट मार्च 2023 के अनुसार भारत की रैंक क्या है? देखो फ्रेंड्स, ये रैंक है 144। ये निष्कर्ष पासपोर्ट इंडेक्स के नए टाइम शिफ्ट फीचर द्वारा जारी किए गए हैं। इसमें चीन की रैंकिंग 118 है। पासपोर्ट इंडेक्स के को फाउंडर कौन है? हंट बोगोसियन। हाल ही में इंडियन कोस्टल गार्ड ने कहां पर री सैरेक्स अभ्यास को हाल ही में इंडियन कोस्टल गार्ड ने कहां पर री सारेक्स अभ्यास पूरा किया है? तो फ्रेंड्स, ये अभ्यास किया गया है आंध्र प्रदेश में।
भारतीय तटरक्षक बल ने 28-29 मार्च 2023 को काकीनाडा आंध्र प्रदेश में एक क्षेत्रीय खोज और बचाव अभ्यास आयोजित किया है। इस अभ्यास का उद्देश्य वास्तविक समय के समुद्री संकट परिदृश्य का अनुकरण करना और इस बात पर प्रकाश डालना है कि खोज और बचाव यानी कि एसएआर संगठन कैसे कार्य करता है। यह एक सामूहिक बचाव अभियान था। हाल ही में नाटो का इकतीसवां सदस्य देश कौन सा बना है? तो ये बना है फिनलैंड। नाटो के बारे में आप जानते हैं, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, स्थापना 1949, मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम, अध्यक्ष हैं जेम्स स्टोल्टेनबर्ग। आवास और शहरी मंत्रालय के द्वारा आयोजित स्वच्छ महोत्सव 2023 में भारत के कितने शहरों को अक्टूबर 2024 तक थ्री स्टार कचरा मुक्त बनाने का लक्ष्य रखा गया है? ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसका आंसर है कुल 1000 शहरों को। Garbage free star rating protocol जनवरी 2018 में शुरू किया गया था और जनपदों के बीच एक प्रतिस्पर्धात्मक मिशन ड्राइवन दृष्टिकोण को बढ़ावा देने के लिए इसे स्टार्ट किया गया था। बीसीसीआई ने टाटा आईपीएल 2023 के लिए किसे अपना आधिकारिक पार्टनर घोषित किया? तो ये पार्टनर है हर्ब लाइफ या Herbalife. Official title sponsor Tata है, क्योंकि आईपीएल में शुरू में टाटा सब जुड़ा हुआ है तो टाइटल स्पॉन्सर टाटा है, लेकिन आधिकारिक पार्टनर हर्बा लाइफ। आईपीएल 2023 31 मार्च से 28 मार्च तक, 31 मार्च से 28 मई तक भारत में आयोजित किया गया। International transgender day of visibility कब मनाया गया? तो फ्रेंड्स ये मनाया गया 31 मार्च को। हाल ही में शेख मंसूर बिन जायद अल नाहयान किस देश के उपराष्ट्रपति बने हैं? तो शेख मंसूर बिन जायद अल नाहयान ये उपराष्ट्रपति बने हैं यूनाइटेड अरब अमीरात के। यूएई की राजधानी अबू धाबी है और इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी का मुख्यालय भी यूएई में ही है। यहाँ की जो करेंसी है वो दिरहम है। Why can't elephant be red नामक किताब को किसने लॉन्च किया है? तो फ्रेंड्स ये किताब आई है, वाणी त्रिपाठी ने इसको लिखा है, जो कि भारतीय सेंसर बोर्ड की सदस्य और एक एक्ट्रेस भी हैं, अभिनेत्री हैं। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने पथश्री रास्ताश्री परियोजना का शुभारंभ किया है? पथश्री रास्ताश्री परियोजना नाम से ही स्पष्ट है कि ये जो परियोजना है यह पश्चिम बंगाल की है। 1 अप्रैल 2023 को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने स्कूल चलो अभियान 2023 को स्टार्ट किया है? स्कूल चलो अभियान 2023 ये शुरू किया गया है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा।
2022 में इसे श्रावस्ती से स्टार्ट किया गया था, जबकि 2023 में इसे लखनऊ से लॉन्च किया गया है। हाल ही में केंद्र सरकार ने कितने वर्ष के ऊपर के लोगों को साक्षर करने के लिए एक नई योजना न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम को स्टार्ट किया है? ध्यान दीजिएगा, न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम यह केंद्र सरकार के द्वारा स्टार्ट किया गया है और 15 वर्ष से ऊपर के जो लोग होंगे उनको इस योजना के माध्यम से साक्षर किया जाएगा। वित्त वर्ष 2022-23 से 2026-27 के दौरान कुल 1000 करोड़ रुपए के साथ इसे स्टार्ट किया गया है। मुख्य उद्देश्य है 15 वर्ष की उम्र से अधिक 5 करोड़ लोगों को साक्षर बनाना जो पढ़ लिख नहीं सकते हैं। ध्यान दीजिएगा कि शिक्षा कम साक्षरता दर वाला राज्य जो है वो बिहार है। यहाँ पर सबसे कम इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत लोग ही शिक्षित हैं और सबसे ज़्यादा साक्षरता दर वाला जो राज्य है वो केरल है। यहाँ पर 94% लोग साक्षर हैं। हाल ही में बिहार खादी हस्तशिल्प और हैंडलूम का ब्रांड एम्बेसडर कौन बना है? तो ये बनी है जानी मानी लोक गायिका मैथिली ठाकुर, जो कि बहुत ही कम उम्र की हैं। इनको बिहार खादी हस्तशिल्प और हैंडलूम का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। हाल ही में चिराग शेट्टी और किसने स्विस ओपन 2023 युगल खिताब जीता है? तो सात्विक साई राज रंकी रेड्डी ने। आपका अगला क्वेश्चन है, हाल ही में नासा ने हाल ही में नासा के मून टू मार्स प्रोग्राम के पहले प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो अमित छत्री को, जो कि एक भारतीय अमेरिकी इंजीनियर हैं। हाल ही में किसे लगातार दूसरे साल 2022 tree cities of the world के रूप में मान्यता प्रदान की गई है? तो friends 2022 tree cities of the world के रूप में मान्यता मिली है मुंबई को। तो किसने शामिल किया है? United Nation Food and Agriculture Organisation ने। किस देश के राष्ट्रीय दिवस को बेस्टिल दिवस के रूप में मनाया जाता है? ये दिवस इस बार काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। ध्यान दीजिएगा कि फ्रांस का जो राष्ट्रीय दिवस होता है उसे ही बेस्टिल डे के नाम से जाना जाता है। 14 जुलाई को यह मनाया जाता है। फ्रांस के प्रधानमंत्री एलिजाबेथ बोर्न ने भारत के प्रधानमंत्री को अपने बेस्टिल डे पर अतिथि के रूप में आमंत्रित किया है। हाल ही में ऑस्ट्रेलियाई grand prix formula one race किसने जीता है? तो फ्रेंड्स ये रेस जीता है मैक्स वर्स्टेप्पन ने, जो कि रेडबुल के ड्राइवर हैं। और हाल ही में किसने मियामी ओपन 2023 का पहला खिताब जीता? तो डेनियल मेदवेदेव ने, जो कि रूस के टेनिस खिलाड़ी हैं। किसको हराया था? जैनिक सिनर को, जो कि इटली के हैं। और मायामी ओपन एक पेशेवर टेनिस टूर्नामेंट है, इसको मियामी ओपन भी कहते हैं, जो हर साल संयुक्त राज्य अमेरिका के फ्लोरिडा राज्य के मियामी गार्डन्स में आयोजित किया जाता है। देखो फ्रेंड्स, अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए या फिर आप लास्ट आठ महीने के जो करंट अफेयर की पीडीएफ है उसको अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं, वहाँ पर आपको ऑप्शन दे दिया गया है।
आगे बढ़ते हैं, अप्रैल 2023 में भारत और किस देश के बीच S L I N E X यानी कि स्लिनेक्स 2023 अभ्यास का आयोजन हुआ है। देखो फ्रेंड्स, अगर ये S L I N E X 2023 ये शब्द कभी भी आपके सामने आए तो इसे आप तुरंत ही समझ सकते हैं, S for Sri Lanka and I for India, ठीक है। तो श्रीलंका और इंडिया के बीच में होने वाला यह एक नेवल एक्सरसाइज है जिसको स्लिनेक्स के नाम से जाना जाता है। तो स्लिनेक्स एक नेवल एक्सरसाइज है जिसका 2023 में 10वां संस्करण आयोजित किया गया। इसका आयोजन कोलंबो में किया गया था जो कि श्रीलंका में है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने गर्मी को कम करने के लिए कूल रूफ पॉलिसी को स्टार्ट किया है? तो तेलंगाना सरकार ने। हाल ही में किसने F I C C I FICCI महिला संगठन की 40वीं अध्यक्ष का पदभार संभाला है? सुधा शिवकुमार ने। फिक्की के सेक्रेटरी जनरल कौन बने हैं? शैलेश पाठक। किस राज्य की विश्व प्रसिद्ध बसोहली पेंटिंग को जीआई टैग मिला है? तो फ्रेंड्स, ये जो बसोहली पेंटिंग है ये कठुआ जनपद जम्मू कश्मीर में बनाई जाती है, तो उसको जीआई टैग मिला 2023 में। मिशन आर्टेमिस सेकेंड के तहत चंद्रमा पर जाने वाली पहली महिला अंतरिक्ष यात्री कौन होंगी? तो इनका नाम है क्रिस्टीना कोच। कुल 4 अंतरिक्ष यात्री इस अभियान में शामिल होंगे। आर्टेमिस मिशन को नासा नियोजित कर रहा है। यह मिशन जो होगा वो 3 भाग में पूरा होगा। हाल ही में जारी इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 में टॉप पर है कर्नाटक। तो यहाँ पर कर्नाटक इसका सही जवाब है। और हाल ही में मानव वन्यजीव संघर्ष पर पहला वैश्विक सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया? ये प्रश्न आप डबल स्टार लगा लेना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मानव वन्यजीव संघर्षों पर जो पहला वैश्विक सम्मेलन हुआ है वो ब्रिटेन के ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में किया गया था और इसका आयोजन IUCN ने किया है, FAO और UNDP ने मिलकर। ध्यान दीजिएगा कि दिसंबर 2022 में जैव विविधता संरक्षण के लिए कॉप 15 का आयोजन मॉन्ट्रियल कनाडा में किया गया था, जहां पर कुनमिंग घोषणा जारी किया गया था। और इसमें जो लक्ष्य 4 है, टारगेट 4, उसमें कहा गया कि मानव और वन्यजीव के बीच संघर्ष को कम करना है। तो इसी के लिए यह मानव वन्यजीव संघर्ष पर पहला वैश्विक सम्मेलन आयोजित किया गया ब्रिटेन के ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में। प्लास्टिक दो सोना लो योजना कहाँ पर शुरू हुई है? तो कश्मीर में। कश्मीर के एक गांव में वहाँ के ग्राम प्रधान ने यह योजना स्टार्ट की है और बहुत तेज़ी से वह गांव प्लास्टिक फ्री भी बन चुका है। हाल ही में कौन पुरुषों के टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला बनी है? तो इनका नाम है किम कोटोन, ये न्यूजीलैंड की हैं। पुरुषों के टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला किम कोटोन।
पाँच अप्रैल को डुनेडिन में श्रीलंका के खिलाफ न्यूजीलैंड के दूसरे मैच में पहली महिला अंपायर बनी हैं किम कोटोन, और इनसे पहले ऑस्ट्रेलिया की क्लेयर पोलोसाक पुरुषों के टेस्ट मैच में पहली महिला मैच अधिकारी बनी थी। तो पुरुषों का जो टेस्ट मैच हुआ था उसमें क्लेयर पोलोसाक ये पहली महिला मैच अधिकारी बनी थी, लेकिन वर्तमान में जो बात हो रही है ये टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के बारे में बात हो रही है, जिसमें किम कोटोन ने डुनेडिन में श्रीलंका के खिलाफ न्यूजीलैंड के दूसरे मैच में पहली महिला ऑनफील्ड अंपायर का रोल निभाया या फिर इन्होंने यह जिम्मेदारी निभाई। हाल ही में जारी जीआई टैग लिस्ट 2022-23 में सबसे ऊपर कौन सा राज्य है? तो जीआई टैग लिस्ट 2022-23 में सबसे ऊपर है केरल। तो फ्रेंड्स ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान दीजिएगा। अगर हम बात करें यहाँ पर उत्तर प्रदेश की तो जीआई टैग लिस्ट में उत्तर प्रदेश दूसरे स्थान पर है। ठीक है, वित्त वर्ष 2022-23 में भारत के कुल 12 उत्पादों को जीआई टैग मिला है, जिसमें सर्वाधिक 6 केरल से हैं। हाल ही में एसीआई द्वारा सबसे व्यस्त हवाई अड्डे की रैंकिंग में शीर्ष पर कौन सा हवाई अड्डा है? तो ये है Hartsfield Jackson Atlanta International Airport, America. ACI की रिपोर्ट में भारत का आईजीआई एयरपोर्ट इस लिस्ट में टॉप टेन में आने वाला दक्षिण और दक्षिण पूर्व एशिया का एकमात्र एयरपोर्ट है। आईजीआई जो है वो नौवें स्थान पर है। किस राज्य के मरचा चावल को जीआई टैग मिला है? तो बिहार। ये जो चावल होता है ये बहुत ही छोटा होता है, लेकिन इसका आकार जो मिर्च होती है उस प्रकार से होता है, तो इसलिए इसको मरचा चावल कहा जाता है। हाल ही में फीफा रैंकिंग में किस देश ने छह वर्षों में पहली बार शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो अर्जेंटीना ने। भारत का स्थान है एक सौ एकवां। तो ध्यान दीजिएगा कि फीफा रैंकिंग में टॉप पर अर्जेंटीना है, दूसरे स्थान पर फ्रांस है, तीसरे स्थान पर ब्राजील। अर्जेंटीना की राजधानी ब्यूनस आयर्स है और करेंसी है अर्जेंटीनियन पेसो। प्रेसिडेंट है अल्बर्टो फर्नांडीज। हाल ही में टाइम हंड्रेड की वार्षिक सूची में टाइम मैगजीन के पोल में शीर्ष पर कौन रहे? तो जाने माने भारतीय अभिनेता शाहरुख खान। आपका अगला क्वेश्चन होगा, संजीता चानू का संबंध किस खेल से है जिन पर नाडा ने चार साल का प्रतिबंध लगा दिया है? तो ये एक जानी मानी वेट लिफ्टर थी, फिलहाल अब ये चार साल तक प्रतिबंधित हैं क्योंकि इन्हें डोपिंग का दोषी पाया गया। किस देश को फीफा अंडर 17 पुरुष विश्व कप 2023 की मेजबानी से हटा दिया गया? तो पेरू को। अब देखो, पेरू के पास इस इवेंट को ऑर्गेनाइज करने के लिए तैयारी नहीं थी, इसीलिए पेरू से पुरुष विश्व कप 2023 फीफा अंडर 17 की मेजबानी वापस ले ली गई है। हाल ही में जारी यूएस फाइनेंस में 100 सबसे प्रभावशाली महिलाओं की सूची में कितने भारतीय मूल की महिलाओं को शामिल किया गया है? तो पाँच। ये महिलाएं कौन कौन सी हैं? जेपी मॉर्गन की अनु अयंगर, एरियल इन्वेस्टमेंट्स की Rupal J Bhansali, Franklin Templeton global investment fund की सोनल देसाई और गोल्डमैन सैक्स की मीना फ्लाइन, बैंक ऑफ अमेरिका से सविता सुब्रमण्यम। भारतीय नौसेना ने अपतटीय सुरक्षा अभ्यास प्रस्थान कहां पर आयोजित किया है? तो मुंबई में। देखो फ्रेंड्स, ये सारे प्रश्न आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, इनकी पीडीएफ आप जरूर डाउनलोड कर लेना और इसको कई कम से कम दो तीन बार इसका रिवीजन करना। देखो, अगर आपको कोई भी फैक्ट याद रखना है तो कम से कम उसका तीन बार रिवीजन करना बहुत ही ज़रूरी माना जाता है। महिला सुरक्षा के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो ये ऐप है भरोक्षा। इस ऐप को गुवाहाटी हाईकोर्ट ने डेवलप किया है, गुवाहाटी हाईकोर्ट ने इसे बनाया है। इसका नाम है भरोक्षा। अब इसको भरोसा भी कह सकते हैं। हाल ही में संयुक्त युद्धाभ्यास ओरिजिन 23 का आयोजन कहां पर किया गया? ओरिजिन 23 का आयोजन किया गया है फ्रांस में। इसे फ्रांस और नाटो के सदस्य देशों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। इसमें भारतीय वायुसेना की गोल्डन एरो स्क्वाड्रन टुकड़ी ने राफेल के साथ हिस्सा लिया है, तो यह राफेल का पहला विदेशी अभ्यास है। 2023 में नवीनतम बाघ जनगणना के अनुसार भारत में कितने बाघ हैं? तो फिलहाल 2023 में जो नवीनतम बाघ जनगणना हुई है तो माना जा रहा है कि 2022 तक कुल मिला के भारत में तीन हज़ार एक सौ सड़सठ बाघ हैं। ठीक है, बाघ जनगणना हर चार साल में होती है। 2018 में हुई थी, तब बाघों की संख्या थी दो हज़ार नौ सौ सड़सठ, मतलब कुल मिला के लगभग 200 बाघ बढ़े हैं भारत में। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस भी शुरू किया है, जिसमें बिग कैट की सात प्रजातियां शामिल की गई हैं: बाघ, शेर, तेंदुआ, चीता, जगुआर, हिम तेंदुआ आदि। हाल ही में किस राज्य में विश्व का पहला एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण केंद्र स्थापित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। विश्व का पहला एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण केंद्र यह स्थापित किया गया है उत्तर प्रदेश के महाराजगंज में। इसका नाम है जटायु एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण केंद्र। हाल ही में चुनाव आयोग ने 10 अप्रैल को किसे राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया है? तो आम आदमी पार्टी को। आपको पता ही होगा कि यह अरविंद केजरीवाल की पार्टी है। चुनाव आयोग ने 10 अप्रैल को अब इसे राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दे दिया है और इसी के साथ अब टीएमसी ममता बनर्जी तृणमूल कांग्रेस की जो नेता हैं तो उनकी पार्टी, एनसीपी राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी और सीपीआई यानी कि भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी को राष्ट्रीय दलों की सूची से हटा दिया गया है। अब भारत में जो कुल राष्ट्रीय दल हैं उनकी संख्या कितनी हो गई है? छः हो गई है, याद रखना।
हाल ही में जारी दुनिया के सबसे अच्छे सार्वजनिक परिवहन वाले शहरों की सूची में किस भारतीय शहर को शामिल किया गया है? तो मुंबई। मतलब सबसे अच्छा जो परिवहन है वो मुंबई में भी है। और लंदन के मीडिया आउटलेट टाइम आउटलेट ने दुनिया के सबसे अच्छे परिवहन वाले शहरों की सूची जारी की है। इसमें टॉप पर बर्लिन है, मुंबई पीछे नहीं है, मुंबई 19वें स्थान पर है। हाल ही में गठित भारत की पहली नेत्रहीन महिला क्रिकेट टीम की कप्तान कौन बनी है? तो ये हैं सुषमा पटेल, जो कि मध्य प्रदेश से हैं। हाल ही में महाराष्ट्र सरकार किस दिन को स्वतंत्रता वीर गौरव दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो 28 मई को स्वतंत्रता वीर गौरव दिवस। ध्यान दीजिएगा कि 28 मई को विनायक दामोदर सावरकर की जयंती को स्वतंत्रता वीर गौरव दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई है। हाल ही में जारी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंडेक्स यानी कि एआई इंडेक्स 2022 में भारत किस स्थान पर है? तो पांचवें स्थान पर है। और इसको जारी किया गया है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंडेक्स में भारत पांचवें स्थान पर है, टॉप पर अमेरिका है, दूसरे स्थान पर चीन है, तीसरे स्थान पर यूके है। हाल ही में किस राज्य की गोंड पेंटिंग को जीआई टैग मिला है? तो मध्य प्रदेश। गोंड पेंटिंग जो है यह मध्य प्रदेश की पेंटिंग है जिसको जीआई टैग मिला हुआ है। लार्सन एंड टुब्रो द्वारा भारत का पहला थ्री डी डाकघर भवन का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? तो बेंगलुरु में। बेंगलुरु जो कि कर्नाटक की राजधानी है, वहीं पर बनेगा थ्री डी डाकघर भवन। इसे कौन बना रहा है? Larsen and Toubro. हाल ही में विश्व के सबसे आपराधिक देशों की रैंकिंग 2023 में भारत किस स्थान पर है? तो 77, यानी कि दुनिया के जो सबसे आपराधिक देश हैं उसमें भारत 77वें स्थान पर है। इसे वर्ल्ड ऑफ स्टेटिस्टिक्स के द्वारा जारी किया गया है। सबसे ज़्यादा जो अपराध होता है वेनेजुएला में होता है। दूसरा स्थान है पापुआ न्यू गिनी का, तीसरा स्थान है अफगानिस्तान का। अमेरिका इसमें 55वें स्थान पर है। तो मतलब भारत में जो अपराध है वो अमेरिका से भी कम है। यूके पैंसठवें स्थान पर है, जापान 135वें स्थान पर है। भारत पहली वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन की मेजबानी कहाँ पर करेगा? तो नई दिल्ली में भारत पहली वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा। अप्रैल 2023 में विदेश मंत्री सुब्रमण्यम जयशंकर ने किस देश में बूजी पुल का उद्घाटन किया? तो मोजाम्बिक में। ध्यान दीजिएगा कि बूजी पुल यह बूजी नदी पर बना है और इसे भारत नहीं बनाया है, जो कि 700 मीटर लंबा एक सस्पेंशन ब्रिज है। हाल ही में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में किसने भारत का पहला स्वर्ण पदक जीता है? तो अमन सहरावत, अमन सहरावत ने 57 किलोग्राम भार वर्ग में।
अब जो कुश्ती के चैंपियनशिप होते हैं ज़्यादातर वो अस्ताना में ही होते हैं, ये भी याद रखना। तो एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 इसका आयोजन अस्ताना में किया गया, कजाकिस्तान में। हाल ही में किस राज्य ने ट्रांसजेंडर समुदाय को ओबीसी का दर्जा दे दिया है? तो मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में ट्रांसजेंडर समुदाय जो होगा वो ओबीसी के रूप में दर्जा प्राप्त है। यूके स्थित ब्रांड फाइनेंस की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे मजबूत भारतीय टायर ब्रांड है एमआरएफ। वर्ल्ड वाइड ये दूसरे स्थान पर है, लेकिन भारत में टॉप पर है एमआरएफ और दुनिया में एमआरएफ दूसरे स्थान पर है। हाल ही में फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब जीता है किसने? नंदिनी गुप्ता ने जीता है। उनसठवें Femina Miss India beauty pageant में मिस इंडिया 2023 बनी है नंदिनी गुप्ता। इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? मणिपुर में। टाइम मैगजीन की 2033 के लिए जारी 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में किस भारतीय अभिनेता का नाम अंकित है? तो शाहरुख खान का नाम है। इस सूची में शाहरुख खान के साथ साथ एस एस राजामौली, लेखक सलमान रुश्दी और टीवी होस्ट और जज पद्मा लक्ष्मी का भी नाम शामिल किया गया है। हाल ही में कौन सा राज्य राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक में शीर्ष स्थान पर है? तो ये राज्य है आंध्र प्रदेश। राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक में टॉप पर है आंध्र प्रदेश। हाल ही में अंकटाड ने 2023 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर कितना रहने का अनुमान लगाया है? तो 6%। और दुनिया का सबसे बड़ा और शक्तिशाली रॉकेट जिसे स्पेस एक्स ने लॉन्च किया है उसका नाम है स्टारशिप। देखो, इसमें 100 लोगों को एक साथ ले जाने की क्षमता थी, हालांकि यह अभियान सफल नहीं हुआ और ये क्रैश कर गया, लेकिन फिर भी स्टारशिप जो है यह एक बड़ा सबक छोड़ के गया है। यानी कि भविष्य में आप देखेंगे कि बहुत सारे लोग स्पेस की यात्रा पर भी पर्यटक के रूप में जाएंगे। महिला सशक्तिकरण हेतु भारत ने यूनाइटेड नेशन को कितना पैसा दिया है? तो 4.09 करोड़ रुपया। यूनाइटेड नेशन वुमेन इस फंड को महिलाओं के सशक्तिकरण और लैंगिक समानता के लिए करेगा। यूनाइटेड नेशन वुमेन की स्थापना 2010 में हुई थी। भारत इस संस्था के संस्थापक देशों में से एक है। कौन सा शहर पुरुष एशियाई हॉकी ट्रॉफी 2023 की मेजबानी करेगा? तो पुरुषों की जो एशियाई हॉकी ट्रॉफी 2023 का आयोजन होगा उसकी मेजबानी करेगा चेन्नई। दुनिया का सबसे बड़ा नार्को स्टेट बन गया है सीरिया। तो ये भी ध्यान दीजिएगा कि नार्को स्टेट वह देश होते हैं जो अपनी अर्थव्यवस्था को चलाने के लिए नशे का निर्यात करते हैं। सीरिया कैप्टागन का निर्यात करता है। हाल ही में विश्व विरासत दिवस मनाया गया 18 अप्रैल को। इसकी थीम है हेरिटेज चेंज। तो थीम इंपॉर्टेंट है क्योंकि छोटी सी थीम है तो एग्जाम में पूछ लिया जाएगा।
वर्ल्ड लीवर डे कब मनाया जाता है? 19 अप्रैल को। इसकी थीम है लीवर हेल्थ फॉर ऑल। और किसने Sachin at 50 celebrating a maestro नामक किताब लिखी है? तो बोरिया मजुमदार, जो कि एक जाने माने पत्रकार हैं। हाल ही में जारी दुनिया के सबसे धनी शहरों की सूची में शीर्ष पर कौन है? तो दुनिया के सबसे धनी शहरों की सूची में शीर्ष पर है न्यूयॉर्क। इसे जारी किया गया है हेनले और पार्टनर्स के द्वारा। और वर्ल्ड वेल्दिएस्ट सिटीज 2023 ये रिपोर्ट का नाम है। 58 अरबपतियों के साथ अमेरिका का न्यूयॉर्क सबसे अमीर शहर है। दूसरे स्थान पर टोक्यो है, तीसरे स्थान पर है द सैन फ्रांसिस्को। हाल ही में जर्मनी की एक्स चांसलर एंजेला मर्केल को किस देश के सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो जर्मनी। इसके बाद अगला क्वेश्चन होगा, हाल ही में पानी की कमी से निपटने के लिए जल बजट पेश करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है फ्रेंड्स? तो ये बना है केरल। देखो ये पहला राज्य है जिसने जल बजट को पेश किया है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये इस ओर इंडिकेट करता है कि भारत में फ़िलहाल जो व्यवस्था है जल की वो बहुत ही सीमित हो रही है और जल बहुत तेज़ी से घट रहा है, मतलब पर रेशियो के हिसाब से जल की उपलब्धता अब कम हो रही है। राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2023 के तहत सर्वश्रेष्ठ जिला पंचायत के रूप में किसे चुना गया है? तो गंजम जिला। और ये जो गंजम जिला पंचायत है उड़ीसा में है। पुरस्कारों का वितरण किया गया राष्ट्रपति के द्वारा। सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत बनी है कपिलो झारखंड। किस राज्य में थावे महोत्सव का आयोजन किया गया है? तो बिहार। बिहार में थावे महोत्सव मनाया जाता है, ध्यान दीजिएगा। अप्रैल 2023 में कौन सा जिला भारत का शीर्ष निर्यातक जिला बन गया है? तो जामनगर गुजरात। जामनगर गुजरात भारत का शीर्ष निर्यातक जिला है। और लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है आशा भोसले। और लता दीनानाथ पुरस्कार, लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार, इसकी स्थापना हुई थी 2022 में। पहली बार इसे दिया गया था प्रधानमंत्री मोदी को। मास्टर दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार दिया गया है पंकज उधास को। भारत में डिजिटल लेन देन में शीर्ष शहर बना है लैंगरू बेंगलुरु। कर्नाटक का शहर बेंगलुरु जो है ये डिजिटल लेन देन में टॉप शहर है और इसे जारी किया गया है इस आंकड़े को वाइल्ड लाइन इंडिया के द्वारा। दूसरा स्थान दिल्ली का है, तीसरा स्थान मुंबई का, फिर पुणे और फिर चेन्नई का। फीफा अंडर 20 वर्ल्ड कप 2023 का मेजबान कौन होगा? तो Argentina. FIFA under 20 world cup 2023, आपको याद होगा कि अभी हाल ही में फीफा वर्ल्ड कप जो हुए थे तो उसमें विजेता भी अर्जेंटीना ही रहा। तो अब अर्जेंटीना खुद फीफा अंडर 20 वर्ल्ड कप का आयोजन करेगा। इसके पहले ये जो फीफा अंडर 20 वर्ल्ड कप है इसकी मेज़बानी इंडोनेशिया के पास थी। और फीफा मेंस वर्ल्ड कप 2022 का जो 22वां संस्करण कतर में खेला गया उसका मस्कट था शुभंकर लाइव, विजेता बना था अर्जेंटीना, उप विजेता कौन था? फ्रांस।
हाल ही में न्यूयॉर्क के पहले अश्वेत मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो रोवन विल्सन। ये नाम याद रखना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हाल ही में जारी गुरून हाल ही में जारी हुरून ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 में भारत कौन से स्थान पर है? तो तीसरे स्थान पर। हुरून ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक कितनी है? तीन। टॉप पर अमेरिका है, दूसरे स्थान पर चीन है, फिर भारत है। तो भारत में कुल 138 यूनिकॉर्न हैं, उनमें 70 भारतीय सह संस्थापकों के द्वारा जारी किए गए हैं। हाल ही में विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया था 22 अप्रैल को। तीन महीने बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। सबसे पहले तो 22 मार्च ये होता है विश्व जल दिवस, फिर 22 अप्रैल विश्व पृथ्वी दिवस और फिर 22 मई विश्व जैव विविधता दिवस। तो इसमें से कोई भी एक प्रश्न एग्जाम में पूछ लिया जाता है। विश्व पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया गया। इसकी थीम रही थी invest in our planet. Logistic performance index 2023 यानी कि रसद प्रदर्शन सूचकांक 2021 से इसे जारी किया जा रहा है विश्व बैंक के द्वारा। इसमें भारत की रैंक क्या है? Thirty eight, thirty eight. 2018 में भारत चौवालीसवें स्थान पर था। कुल एक सौ उनतालीस देशों पर यह जो रिपोर्ट है ये जारी की जाती है। यूएनएफपीए यानी कि यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड की रिपोर्ट के अनुसार भारत में चीन की तुलना में कितने लोग अधिक हैं? तो 2.9 मिलियन। फिलहाल इस रिपोर्ट के अनुसार अब भारत दुनिया का सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश बन चुका है। भारत की कुल आबादी है 1.39 मिलियन और इस रिपोर्ट का नाम था 8 million lives infinity possibility the case for rights and choice. हाल ही में चुनाव आयोग ने कहां पहली बार वोट फॉर होम की शुरुआत की है? तो कर्नाटक में। और ये जो vote for home, vote from home नामक सुविधा होगी ये उनके लिए होगी जो या तो विकलांग हो या फिर जिनकी उम्र 80 वर्ष से ज़्यादा हो। कौन सा आईआईटी तंजानिया में अपना अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित करने जा रहा है? तो आईआईटी मद्रास। और अभी हाल ही में आपको पता होगा कि एनआईआरएफ की रैंकिंग में आईआईटी मद्रास ये टॉप पर है। विश्व मलेरिया दिवस ये प्रतिवर्ष होता है 25 अप्रैल को। और हाल ही में किस राज्य ने अज्ञात शवों के लिए डीएनए डेटाबेस बनाकर इतिहास रच दिया है? तो हिमाचल प्रदेश ने। हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री मोदी ने कहां पर देश की पहली वाटर मेट्रो की शुरुआत की है? तो कोच्चि, केरल में। तो ये एक प्रकार से बोट होंगी, इनको वाटर मेट्रो की संज्ञा दी गई है। एशिया की सबसे बड़ी अंडर वाटर हाइड्रोकार्बन पाइपलाइन कहाँ स्थापित हुई है? तो असम में। आईजीजीएल ने एशिया की सबसे बड़ी अंडर वाटर हाइड्रोकार्बन पाइपलाइन को ब्रह्मपुत्र नदी में स्थापित किया है। यह जोरहट और माजुली के बीच में स्थित रहेगी।
हाल ही में सिडनी क्रिकेट ग्राउंड ने किस महान बल्लेबाज के नाम पर गेट का अनावरण किया है? तो सचिन तेंदुलकर और ब्रायन लारा के नाम पर। अप्रैल 2023 में नाटो ने दुनिया का सबसे बड़ा साइबर रक्षा अभ्यास भी किया है, जिसका नाम है लॉकशील्ड्स। तो ये अभ्यास एस्टोनिया में आयोजित किए गए। 2023 का जो इमिग्रेंट अचीवमेंट पुरस्कार है ये मिला है नीली बेंदापुड़ी को। पेन स्टेट यूनिवर्सिटी की वर्तमान अध्यक्ष हैं नीली बेंदापुड़ी। इनको संयुक्त राज्य अमेरिका में उच्च शिक्षा में उनके महत्वपूर्ण योगदान के लिए इमिग्रेंट अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। अब तक देश का आखिरी गांव कहा जाने वाला माणा गांव देश का पहला गांव कहा जाने लगा है। ये शुरुआत की गई है प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा। बताना है आपको कि माणा गांव कहां पर स्थित है, तो उत्तराखंड में। मई 2023 में क्वाड लीडर्स समिट की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ऑस्ट्रेलिया। और सिपरी की वैश्विक सैन्य खर्च रिपोर्ट में वर्ष 2022 में दुनिया का सर्वाधिक सैन्य खर्च वाला वाला जो देश है वो अमेरिका है। यानी कि सबसे ज़्यादा जो सेना पर खर्च करता है जो देश वो अमेरिका है। ठीक है, तो Stockholm peace and research institute ने सैन्य खर्च रिपोर्ट जारी किया है और पूरे विश्व का उनतालीस प्रतिशत सैन्य खर्च केवल अमेरिका ने किया है। दूसरे स्थान पर चीन है, फिर रूस है और फिर भारत। भारत ने भी कुल 81.4 बिलियन डॉलर अपनी सेना पर खर्च किया। अप्रैल 2023 में भारत और किस देश के बीच अजय वॉरियर 2023 अभ्यास का आयोजन किया गया? तो याद रखिएगा कि अजय वॉरियर नामक जो युद्धाभ्यास है ये भारत करता है यूके के साथ। 2023 में इसका सातवां संस्करण था जो कि 27 अप्रैल से 11 मई तक चला और ये यूके में किया गया था। आयोजन स्थल यूके रहा। पिछला संस्करण उत्तराखंड में था, मतलब नेक्स्ट जो होगा 2024 में वो फिर भारत में रहेगा। यूके के साथ कोंकण एक्सरसाइज भी भारत करता है, तो इस साल किया गया था अरब सागर में। हाल ही में साइकिलिंग महासंघ के अध्यक्ष बने हैं पंकज सिंह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के सुपुत्र हैं और नोएडा से भाजपा विधायक हैं। वो साइकिलिंग महासंघ के अध्यक्ष बने हैं। मनाम दुराई मिट्टी के बर्तनों को जीआई टैग मिला है, यह किस राज्य से संबंधित है? तो तमिलनाडु। तमिलनाडु में मनाम दुराई मिट्टी के बर्तन हैं, उनको जीआई टैग दिया गया। ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया मिला है किसको? रतन टाटा को। हाल ही में फुटबॉल का प्रतिष्ठित हीरो सुपर कप 2023 ये जीता है ओडिशा ने और इसका जो आयोजन था केरल में किया गया था। बेंगलुरु फुटबॉल क्लब को हराकर ओडिशा ने हीरो सुपर कप 2023 का खिताब अपने नाम किया है। हाल ही में भारत की तेरहवीं नवरत्न कंपनी कौन सी बन गई है?
ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो यह है आरवीएनएल यानी कि रेलवे विकास निगम लिमिटेड। इसकी स्थापना हुई थी 2003 में, नई दिल्ली में मुख्यालय है, एमडी प्रदीप गौड़ हैं। तो आरवीएनएल मिनी रत्न से नवरत्न का दर्जा प्राप्त की है। हाल ही में जारी आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक यानी कि इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स में भारत की जो रैंक है वो 131 है। इसको जारी किया गया है द हेरिटेज फाउंडेशन के द्वारा और ये इसका उनतीसवां संस्करण था जिसमें कुल एक सौ छिहत्तर देश शामिल थे। टॉप पर सिंगापुर है, दूसरे स्थान पर स्विट्जरलैंड है, तीसरे स्थान पर आयरलैंड है। हाल ही में पीएम मोदी ने कहां पर Namo medical education and research institute का उद्घाटन किया है? तो दादरा और नगर हवेली एवं दमन और दीव यानी कि D N D N H D D में, ठीक है, ये काफ़ी बड़ा नाम हो जाता है, इसको D N H D D के नाम से कई बार लिखा जाता है। तो वहाँ पर Namo medical education and research institute का उद्घाटन किया गया प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने एयर एम्बुलेंस सेवा शुरू की है? तो झारखंड ने। और जर्मनी का सबसे प्रतिष्ठित साहित्य पुरस्कार, इसका नाम है लिपजिग बुक फेयर प्राइज, ये प्रदान किया गया है मारिया स्पेपानोवा को। ये रूस की साहित्यकार हैं। किताब का नाम है गर्ल्स विदाउट क्लोथ। हाल ही में किस राज्य की प्राचीन वस्त्रकला मातानी पछेड़ी को जीआई टैग मिला है? तो गुजरात में मातानी पछेड़ी को, ये बहुत ही प्राचीन वस्त्रकला है, इस पर माता की तस्वीरें बनती हैं, देवी माता की, तो उसको जीआई टैग मिला है। हाल ही में माउंट अन्नपूर्णा पर चढ़ने वाले पहले भारतीय व्यक्ति बन गए हैं अर्जुन वाजपेयी। माउंट अन्नपूर्णा उत्तर मध्य नेपाल के हिमालय में स्थित है। इसकी ऊंचाई कुल आठ हज़ार इक्यानवे मीटर है और यह दुनिया का दसवां सबसे ऊंचा पर्वत है। हाल ही में विश्व पशु चिकित्सा दिवस मनाया गया था। कब मनाया गया था? उनतीस अप्रैल को। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से अगर आप देखेंगे तो आपका दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई तक का Monthly Current Affair इस चैनल पर अपलोड हो चुका है, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। आप सारे वीडियोस देख लीजिए, इसके बाद निश्चित हो जाइए आप लगभग 80% जो करंट अफेयर है उसको कवर कर लेंगे, ठीक है। क्योंकि करंट अफेयर तो एक महासागर है, एक महासमुद्र है, आप कितना भी पढ़ लें कुछ ना कुछ तो छूट ही जाएगा, लेकिन फिर भी 80% क्वेश्चन आपको यहीं से मिलने वाले हैं। तो ये सारे जो वीडियोज़ हैं इनका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो वहाँ से जाके आप इनको वॉच कर सकते हैं। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है फ्रेंड्स तो प्लीज़ एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि मुझे पता चल सके कि ये सेशन आपके लिए यूज़फुल रहा। इसे अपने दोस्तों के बीच शेयर करके बताइए इस चैनल के बारे में। इस चैनल को ग्रो करने में प्लीज़ हमारी मदद कीजिए। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। चैनल का नाम आप जानते हैं IAS PCS Masterclass, और इसका जो टेलीग्राम चैनल है अगर आपने उसको ज्वाइन नहीं किया है तो अभी ज्वाइन कर लें। Thank you so much.